नमस्कार दोस्तों, आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, भारत के पश्चिम में स्थित Rajasthan का एक ऐसा राज्य है जहाँ रेत के टीलों और राजपूतों के आन बान शान की गवाही धरती देती है। एक से बढ़कर एक किले, हवेलियां देखकर किसी की भी इतिहास में दिलचस्पी बढ़ जाएगी। थार के रेगिस्तान से घिरा Bikaner शहर, जिसे हजारों हवेलियों का शहर भी कहा जाता है, यूं तो Bikaner रसगुल्लों की मिठास और भुजिया के तीखेपन के कारण पूरी दुनिया में मशहूर है, लेकिन अगर आपके Bikaner का bhaandaashaah jain mandir नहीं देखा तो मान लीजिए कि कुछ नहीं देखा। ये एक ऐसा मंदिर है जिसकी नींव पानी से नहीं बल्कि चालीस हजार लीटर देसी घी से भरी गई है। आइए जानते हैं कि इस अनोखे मंदिर के इतिहास के बारे में। Bikaner के लक्ष्मीनाथ मंदिर के पास मौजूद पांच शताब्दियों से ज़्यादा प्राचीन bhaandaashaah jain mandir दुनिया में अपनी अलग ही ख्याति रखता है। इसका निर्माण bhaandaashaah नाम के व्यापारी ने चौदह सौ अड़सठ में शुरू करवाया था, जो कि पंद्रह सौ इकतालीस में उसकी पुत्री ने इसे पूरा करवाया। मंदिर का निर्माण bhaandaashaah जैन द्वारा करवाने के कारण इसका नाम bhaandaashaah पड़ा था। जमीन के करीब एक सौ आठ फुट ऊंचे इस jain mandir में पांचवें तीर्थंकर भगवान सुमतिनाथ जी मूल वेदी के रूप में विराजमान हैं। यह पूरा मंदिर तीन मंजिलों में बटा है। इस मंदिर में लाल बलुआ पत्थरों और संगमरमर से बनाया गया है। मंदिर के भीतर की सजावट बहुत ही सुंदर है। मंदिर का निर्माण bhaandaashaah osavaal ने करवाया था, जो कि घी के व्यापारी थे। जब मंदिर के निर्माण को लेकर उनकी बैठक मिस्त्री के साथ चल रही थी, तब दुकान में रखे घी के पात्र में एक मक्खी गिर गई, तो सेठ ने मक्खी को उठाकर अपने जूते पर रगड़ दिया और मक्खी को दूर फेंक दिया। पास बैठा मिस्त्री ये सब देखकर आश्चर्यचकित हो गया कि सेठ इतना कंजूस है कि मक्खी में लगे घी से भी अपने जूते चमका रहा है। फिर मिस्त्री ने सेठ दीन वीरता की परीक्षा लेने की ठानी और मिस्त्री बोला, सेठ जी, मंदिर को शताब्दियों तक मजबूती देने के लिए इसका उपयोग होने वाले मिश्रण में पानी की जगह घी का उपयोग करना उचित रहेगा। भोले भाले थे और तभी उन्होंने घी का प्रबंध करवा दिया। मंदिर का निर्माण जब शुरू हो गया था, उस समय मिस्त्री घी को देखकर आश्चर्यचकित हो उठा और तभी सेठ से क्षमा मांगी और कहा कि मैंने एक दिन आपको घी में पड़ी मक्खी से अपने जूते चमकाते देखा तो सोचा कि आप बहुत कंजूस हो, लेकिन सेठ जी आप तो बहुत ही दानवीर हो, मुझे माफ़ कर दीजिए, ये घी वापस ले लीजिए, मैं मंदिर का निर्माण में पानी से कर दूंगा। तब सेठ ने कहा, वो तुम्हारी नासमझी थी कि तुमने मेरी परीक्षा ली, अब ये घी भगवान के नाम मैंने दान कर दिया है, सो अब इसका उपयोग करके तो मंदिर का निर्माण ही करना होगा। तब मिस्त्री ने मंदिर का निर्माण चालीस हजार लीटर घी का उपयोग करके किया और आज भी तेज गर्मी के दिनों में इस jain mandir की दीवारों और फर्श में घी घिसता है। दोस्तों, आपको यह अद्भुत जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।